आज हम लोग CHANDOGYA UPANISHAD जो हमारा पिछला टॉपिक चल रहा था उस पर आगे कंटिन्यू करेंगे। CHANDOGYA UPANISHAD के आ, मुझे लग रहा है करीबन पाँच खंड का अध्ययन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है और छठे खंड से हमें शुरू करना है है ना? तो प्राण की बात चल रही थी CHANDOGYA UPANISHAD में, जैसा मैंने आप सभी को बताया था, और पाँच या छह खंड हम लोगों ने समाप्त कर लिया था और आगे आज हमें उसी चर्चा को आगे बढ़ाना है। प्राणों के उद्गीत के स्वरूप में हम लोग प्राणों का अध्ययन कर रहे हैं और कोशिश है कि छांदोग्य जैसे बड़े उपनिषद को हम लोग आगे आने वाले दो तीन दिनों के अंदर समाप्त कर लें तो तो हमारी बड़ाई होगी। शुरू करते हैं सातवें खंड से। हेडिंग डाल लीजिए, CHANDOGYA UPANISHAD सातवां खंड। लिखिए, प्राण को या उद्गीत को, उद्गीत को CHANDOGYA UPANISHAD में प्राण की संज्ञा से, उद्गीत को CHANDOGYA UPANISHAD में प्राण की संज्ञा से चिन्हित किया गया है। प्राण की संज्ञा से चिन्हित किया गया है। इसे पंचतत्व के भाव में, पंचतत्व के भाव में एक दूसरे से, एक दूसरे से मिलाकर बताया गया है, जिसमें जिसमें पृथ्वी, पृथ्वी, अग्नि, पृथ्वी, अग्नि, अंतरिक्ष, अंतरिक्ष, आकाश, सूर्य, नक्षत्र, चंद्रमा, नक्षत्र, चंद्रमा, पुंडरीक, देव इत्यादि को, इत्यादि को ऋक एवं साम माना गया है। ऋक एवं साम माना गया है, जो ऋक एवं साम माना गया है, जो उद्गीत का ही स्वरूप है।
उद्गीत का ही स्वरूप है। आगे हेडिंग डाल लीजिए, अष्टम खंड, आठवां खंड, अष्टम खंड, CHANDOGYA UPANISHAD आठवां खंड। लिखिए, सप्तम एवं अष्टम दोनों खंडों में, सप्तम एवं अष्टम दोनों खंडों में आध्यात्म उपासना का वर्णन है, आध्यात्म उपासना का वर्णन है। इसमें पंच तन्मात्राओं पंच तन्मात्राओं और तन्मात्राओं की विभूतियों को, तन्मात्राओं की विभूतियों को ऋक एवं साम से, ऋक एवं साम से वर्णित किया गया है। मानवीय कामनाओं का शासक, मानवीय कामनाओं का शासक जो ब्रह्म, जो देव है, जो देव है, उसके द्वारा भी, उसके द्वारा भी उद्गीत को ही जपे जाने योग्य माना गया है। उद्गीत को ही जपे जाने योग्य माना गया है। अष्टम खंड में, अष्टम खंड में उद्गीत विद्या के, उद्गीत विद्या के, उद्गीत विद्या के कुशल प्रवर्तक कुशल प्रवर्तक शालवान के पुत्र शिलक, शालवान के पुत्र शिलक, चिकितायन के पुत्र दालभ्य, चिकितायन के पुत्र दालभ्य। पहले बताओ कैसा कैसा नाम होता था, अब आजकल का नाम कैसा होता है, आरुष, हाँ, <laughs> ये सीरियल वाले जो नाम होते हैं कैसे कैसे ना, पहले दालभ्य, हाँ, दैदीप्यमान, ऐसे बड़े बड़े नाम हुआ करते थे। अभी जो सिंधिया हैं मध्य प्रदेश के राजघराने के ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो सिंधिया घराना था ना, मराठाओं का जब राज था तो महाराष्ट्र मतलब मराठा साम्राज्य चार लोगों के द्वारा शासित किया जाता था, जिसमें होलकरों का एक समाज था, सिंधिया लोगों का एक था, और और दो समाज था आपके मध्य प्रदेश में ही उनकी बिरादरी रहती थी। तो उनके अभी भी शासकगण मौजूद हैं। सिंधिया लोगों में जिनका ग्वालियर घराना है, उनके कर्ता धर्ता है ज्योतिरादित्य सिंधिया, इस समय केंद्र सरकार में मंत्री भी हैं। उनके पुत्र का नाम क्या है जानते हैं? महाआर्यमान सिंधिया। अब आप सोचिए कितना मतलब राजाओं जैसा नाम है, और हम लोगों क्या नाम क्या रखे जाते हैं? <laughs> उल्टे सीधे नाम सारे, जिसका कोई अर्थ नहीं है। दो लोग मिल के कहीं तो उन उनके नाम का जो शॉर्ट फॉर्म बन गया वही रख दिया। <laughs> आगे का दो नाम मिला लिया, पीछे का दो नाम मिला लिया। तो कहने का मतलब ये है कि मैं बता रहा हूँ कि पहले के नाम देखिए, शालावान का पुत्र शिलक, चिकितायन के दालभ्य। अगला लिखिए जीवल के पुत्र प्रवाहण, जीवल के पुत्र प्रवाहण। ये तीनों ये तीनों उद्गित विद्या के विषय में बताते हैं। ये तीनों उद्गित विद्या के विषय में बताते हैं। कुछ प्रश्न जो इन्होंने आपस में ही पूछा और उसका उत्तर दिया निम्नवत है। कुछ प्रश्न जो इन्होंने आपस में ही पूछा और उत्तर दिया वो निम्नवत है। प्रश्न था, साम की गति क्या है? पिछले अध्यायों में आपने देखा ना कि सारी चीजें साम और ऋक ही हैं, है ना। जैसे इड़ा और पिंगला वो भी ऋक और साम है, यानी कि एक एक का एटीट्यूड दूसरा है, दूसरे का एटीट्यूड दूसरा है। तो वो दोनों अगर सारी चीजें ऋक और साम है तो साम का आश्रय क्या है, आखिर वो किस बेसिस पे है उसका आश्रय, उसके विषय में कुछ बताइए। तो साम की गति क्या है? फिर स्वर, मतलब इसका इसका उत्तर आया स्वर ही साम की गति है। स्वर ही साम की गति है, यानी साम वेद चलता है तो वो सिर्फ स्वरों के कारण से। फिर अगला प्रश्न आया, स्वर की गति क्या है? तो इसका उत्तर था प्राण। स्वर की गति है प्राण, प्राण के कारण से स्वर निकलता है। फिर प्रश्न आया कि प्राण की गति क्या है, यानी प्राण के किस कारण से चलता है? तो उत्तर आया अन्न।
फिर प्रश्न आया, अन्न की गति क्या है, अन्न कैसे आता है? तो उसका आश्रय था, उसका उत्तर था जल। फिर आया प्रश्न, जल की गति क्या है? तो जल की गति है लोक, लोक। और लोक की गति क्या है? तो बोले लोक की गति शून्य है। ठीक है, लोक की गति शून्य है, उसके विषय में कोई चर्चा संभव नहीं है। ठीक है, तो अब ये जब बात की गई तो जो चकितायन दालभ्य से, मतलब ये उत्तर सारा दालभ्य दे रहे थे, तो उन्होंने बोला, जो दालभ्य के दूसरे मित्र थे शालवान के शिलक, शालवान के पुत्र जो थे, उन्होंने कहा कि ये सब उत्तर तुम्हारा जो है ये अप्रतिष्ठित उत्तर है, यानी सर्टेन कंडीशन का उत्तर है, ये श्योर उत्तर नहीं है। इसमें से अगर कोई भी साम साम वाला होगा और साम वेद का पाठक होगा तो वो तुम्हारे मस्तक को काट देगा। <laughs> यही यही शब्द आता है उसमें, तम ह शीलकः शाल्वत्यशितकायनः दालभ्यमुवाच प्रतिष्ठम वै कीलते दालभ्य साम यस्वे तर्हि बुर्यान मूर्धा। अगर तुमने मूर्धा मतलब विद्वानों जैसी बात नहीं की तो विपत्तिशति मूर्धा ते विपते देती ही, तेरा मस्तक ही मार के खत्म कर देगा, गिर जाएगा। तो आगे फिर उत्तर आता है, आगे लिखिए, आगे लिखिए, शिलक ने कहा उस लोक की गति, उस लोक की गति समझने हेतु हमें उसमें प्रतिष्ठित होना होगा, हमें उसमें प्रतिष्ठित होना होगा। फिर प्रवाहण ने कहा लोक की गति आकाश है, लोक की गति आकाश है, आकाश के कारण ही समस्त लोकों का निर्माण हुआ है और यह अनंत है, और इस अनंत आकाश को उद्गीत धारण करता है, उद्गीत धारण करता है। ये जो अनंत आकाश है उद्गीत धारण करता है। ठीक है, बस आठवां नौवां खंड दोनों एक साथ इसी में समाप्त होता है। अब अगली हेडिंग डाल लीजिए, दसम खंड, दसवां हिस्सा।
नवम खंड में बस ये इतना ही था। ये जो आकाश वाली जो आपने लाइन लिखी ना कि आकाश है, अगर आप हेडिंग डालना चाहें तो उसके ऊपर मार्क कर लीजिएगा, ये नवम खंड है कि जो लोक है, लोकों का धारक कौन है? लोकों का धारक है आकाश, और आकाश के कारण ही ये समस्त लोक चलायमान है और उस, इन लोकों को धारण करने वाला उद्गीत है। आगे हेडिंग डाल लीजिए, दसवां खंड लिखिए। इस खंड में एक कथा आती है, एक कथा आती है जिसमें कुरु देश की, कुरु देश की खेती समाप्त होने का वर्णन है, जिसमें किसी भूखे व्यक्ति को जूठे उड़द दे के, जूठे उड़द दे के किसी व्यक्ति, किसी भूखे व्यक्ति को जूठे उड़द दे के उसकी क्षुधा तृप्ति का वर्णन है, क्षुधा तृप्ति का वर्णन है। उन्हीं जूठे उड़दों को लेकर, उन्हीं जूठे उड़दों को लेकर उस व्यक्ति द्वारा, उस व्यक्ति द्वारा अपने राजा को भी दिए जाने का वर्णन है, दिए जाने का वर्णन है। इस खंड में आपद धर्म का वर्णन आता है। आपद धर्म, इस लाइन को अंडरलाइन कीजिएगा। अब लिखने वाली लाइन नहीं है, लेकिन सुन लेंगे तो आपके बहुत काम की चीज है। ये वो धर्म का वर्णन है जो सामान्य व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी अप्लाई कर सकता है। होता क्या है कि आपद धर्म क्या चीज़ है, जब उस व्यक्ति को जो राज्यपाट था जहाँ पे खाना सारा समाप्त हो गया था। तो वहाँ वो जाता है और भूखा है तो वो माँगता है कि कुछ मेरे को खाने को दे दो। तो जब खाने को मिलता है तो उस घर के लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ कुछ भी नहीं बचा है, संयोग से सिर्फ ये उड़द की दाल बची हुई है, वो भी जूठी है। तो बोलता है वही दे दो। तो खा के व्यक्ति जीवित तो रह जाता है जो ऋषि है, लेकिन वो वापस जब ये लोग उनको पानी देते हैं कि ये लीजिए पानी पी के और आप अपनी क्षुधा तृप्ति कीजिए, तो ऋषि मना कर देते हैं कि नहीं, मुझे ये पानी नहीं चाहिए, तुम मुझे बची हुई जो भी उड़द की दाल है वो दे दो, क्योंकि मेरा राजा भी भूखा है। कहानी सिर्फ इतनी ही है, श्लोकों में जितना वर्णित है सिर्फ इतनी कहानी वर्णित है। लेकिन इस कहानी को विदुर ने, जो विदुर एक नीति पुस्तक है, उन्होंने बहुत अच्छे से व्याख्यान दिया है इसका। संयोग से मैंने विदुर नीति पढ़ी है, इसलिए मैं आपको ये बात बता पा रहा हूँ। अगर मैं राजनीति शास्त्र का छात्र नहीं होता तो शायद मैं CHANDOGYA UPANISHAD की इस बात को और विस्तार से नहीं बता पाता। प्रोफेसर पीवी काणे की एक किताब है, पॉलिटिकल साइंस में बहुत शानदार तरीके से पढ़ाई जाती है। पीवी काणे महाराष्ट्र ही नहीं पूरे भारत के गौरव थे एंशिएंट थियरीज को पढ़ाने में। उन्होंने लिखा कि आपद धर्म एक ऐसा धर्म है जो किसी भी व्यक्ति को कभी भी किसी भी कंडीशन से उबारने के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है। आपद धर्म के विषय में इस किताब में, CHANDOGYA UPANISHAD में सिर्फ इतना लिखा गया कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, मेरा राजा भूखा है। इसका डिस्क्रिप्शन किया बहुत अच्छा किसने, विदुर ने। विदुर लिखते हैं कि व्यक्ति जब भूखा हो तो जीवन के लिए वो जूठा भी खा सकता है, चाहे वो ब्राह्मण ऋषि क्यों ना हो। जब उसे जीवन जीना है तो वो जूठा खा सकता है, लेकिन अगर उसका जीवन चल जाए तो वो पानी नहीं पी सकता। और यही काम इस ऋषि ने किया, अपने जीवन को चला लिया जूठे उर्दू से, लेकिन जब जीवन बच गया तो अपने को पानी पीने से पहले अपने देश के उस राजा को सेव करने के लिए अपनी ताकत लगा दी, जिस देश का राजा भूखा हुआ था, क्योंकि उसके यहाँ पानी वो नहीं था, भोजन नहीं था, और वो जूठे उर्दों को लेके अपने राजा के पास चला जाता है। फिर जो वो ऋषि थे, वो इस उपनिषद में इतनी बात आती है कि वो अपने राजा के पास चले जाते हैं और ये कहते हैं कि तुम उद्गीत का ज्ञान करो, गान करो, यानी कि ओम उच्चारण करो, तो तुम वापस से धनाढ्य हो जाओगे। और वो करता भी है, और उद्गीत के कारण से उसको सारा धन धान्य संपत्ति सब कुछ मिल जाता है। परंतु जो ये आपद धर्म लाइन आई, ये लाइन इतनी डिस्क्रिप्टिव बनी, इसका डिस्क्रिप्शन इतना ज्यादा है कि व्यक्ति का धर्म, जैसे जब भी आप जीवन में परेशान हो तो आप इस लाइन को अपने लिए मार्क कर सकते हैं। पूरे CHANDOGYA UPANISHAD का निचोड़ है दसम खंड।
इतना है कि हर व्यक्ति को अपना धर्म याद रखना चाहिए। धर्म का मतलब आपका आपका जो संप्रदाय है वो नहीं, धर्म का मतलब आप किस पद पे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके बच्चे को कोई परेशानी है तो बतौर पिता आपका कुछ धर्म बनता है। अगर आपके माता पिता को परेशानी है तो बतौर पुत्र आपका कुछ धर्म बनता है। ऐसे ही बतौर पत्नी, बतौर बहू, बहू बतौर बुआ, बतौर मौसी, कुछ ना कुछ हर व्यक्ति का धर्म बनता है अपने लोगों के प्रति। तो जो आपका धर्म बनता है, यदि आप अपने धर्म पे, अपने धर्म के रक्षण हेतु किसी कर्म को करते हैं और वो नियम के अति विरुद्ध भी होता है और आपदा के कारण वो नियम लिया गया है और उद्गीत के जाप के साथ यानी ओ उमा के जाप के साथ वो काम किया गया है, तो वो धर्म भ्रष्ट हो ही नहीं सकता, वो गलत कार्य नहीं होता। और इस इस सिद्धांत पे कम से कम सैकड़ों ऋषियों ने अपने जीवन को सेटल किया है। सैकड़ों ऋषियों की कहानी मैं जानता हूँ, अगर मैं आपको वन बाय वन सुनाऊं तो सबने कुछ ना कुछ गलत किया है, जिसका सबका आपद धर्म आपद धर्म लगा लगा के अपनी कहानी सेट की हुई है। मतलब सबके में ये बात आती है कि अरे वो तो मेरा आपद धर्म था, मैं क्या करता, मेरे पास दूसरा ऑप्शन नहीं था, we don't have any option for survival, I have to do that, है ना, I was suppose to do that, क्योंकि मेरी मेरी परिस्थिति ऐसी थी कि जिस कारण से मुझे वो वो करना पड़ता। तो that was the condition. ठीक है, ये है आपद धर्म। आगे एकादश खंड लिखिए, ग्यारहवां खंड, ग्यारहवां खंड। उस ऋषि की उस ऋषि की वाणी को सुनकर कहानी आगे बढ़ती है। ठीक है, उस ऋषि की वाणी को सुनकर उस व्यक्ति ने पूछा, आप कौन हैं? उस ऋषि की वाणी को सुनकर उस पुरुष ने पूछा, आप कौन हैं? उत्तर आया, मैं चक्र का पुत्र उशस्ति हूं। मैं चक्र का पुत्र उशस्ति हूं और ऋत्विक कर्म के खोज हेतु मैंने ऋत्विजों का वर्ण किया। ऋत्विज ये वो व्यक्ति होता है ऋत्विज जो किसी भी सर्टेन कंडीशन को अपने अकॉर्डिंग मोल्ड करके और चला सकने की क्षमता रखता हो, उसे ऋत्विज बोलते हैं। तो ये बोलते हैं कि मैं ऋत्विजों का वर्ण करता हूँ, यानी ऐसे जो, देखिए एक होता है अच्छा कर्म करने वाला व्यक्ति और एक होता है ऋत्विज। ठीक है, जो अच्छा कर्म कर रहा है वो एक कंडीशन तक है, उसको ईश्वर प्राप्ति हो रही है, परंतु जो विपरीत परिस्थिति में भी अच्छा कर्म कर रहा है उसको सिर्फ अच्छा कह देना, ये अच्छा शब्द उस व्यक्ति के लिए छोटा है।
अगर आपकी धैर्यता सामान्य कंडीशन में भी अगर नॉर्मल है, मतलब असामान्य कंडीशन में भी आप धैर्यवान हैं, तब तो आप धैर्यवान हैं। यदि आप असामान्य कंडीशन में धैर्य का त्याग कर देते हैं तो आप धैर्यवान किसी परिस्थिति में नहीं हो सकते। धैर्यवान होने की सबसे बड़ी पराकाष्ठा होती है विपरीत परिस्थितियों में अपने धीरज को धारण करके रखना, और वही धीरज जो है वो आपको फर्दर आगे लेके चलता है। आगे लिखिए, उशस्ति का नाम सुनकर, उशस्ति का नाम सुनकर उद्गीत के विषय में, उद्गीत के विषय में जानने की चेष्टा उस व्यक्ति ने की, जानने की चेष्टा उस व्यक्ति ने की। और उशस्ति ने, उशस्ति ने समस्त पूर्वोक्त ज्ञान को, पूर्वोक्त ज्ञान को, पूर्वोक्त का मतलब प्राण ही ऋक है, ऋक ही साम है, साम ही अग्नि है, अग्नि ही आकाश है, वही वाला ज्ञान जो है, पूर्वोक्त ज्ञान को उस व्यक्ति को बताए और और उद्गीत उपासना का, उद्गीत उपासना का वर्णन किया, उद्गीत उपासना का वर्णन किया। अब आगे लिखिए खंड बारह, द्वादश खंड। इस खंड में, इस खंड में उद्गीत के विषय में एक कुत्ते के प्रकट होने का वर्णन है। उद्गीत के विषय के ज्ञान हेतु एक कुत्ते के प्रकट होने का वर्णन है। कुत्ता शब्द वैसे आजकल गाली में प्रयोग होता है, परंतु इसको आप स्वान लिख सकते हैं तो थोड़ा अच्छा लगेगा। संस्कृत भाषा बड़ी प्रेमदायी भाषा होती है। जानवरों की क्वालिटी को हम लोगों ने चेंज कर रखा है। अगर किसी को बोल दिया जाए कि आप कुत्ते हैं तो व्यक्ति उसको वफादार नहीं समझेगा, सोचेगा ये तो मेरे को गाली दे रहा है। अगर उसी व्यक्ति को आप बोलेंगे कि आप गीदड़ हैं तो वो ये समझेगा कि ये तो भगोड़ा है। फिर बोलेंगे आप लोमड़ी हैं तो वो स्वयं ही समझ जाएगा कि ये मेरे को चालाक बोल रहा है। और अगर आप बोल दिए आप तो शेर हैं तो वो ये नहीं सोचेगा कि शेर कुछ शेर जंगल वाले हैं कि कुछ क्या, वो सोचेगा हाँ शेर तो मैं हूँ, ठीक है। तो जानवरों का वर्णन हिंदी भाषा के अपरिहार्य कारणों से परिवर्तित हो चुका है। इसी को अगर संस्कृत और शुद्ध हिंदी में बात करेंगे तो बड़ा शानदार तरीके से आता है। जैसे गधे को अगर अगर किसी व्यक्ति को बोल दिया आप गधे हैं तो वो बुरा मान जाएगा कि अरे नहीं नहीं, गधा तो नहीं हूँ मैं। और अगर आप बोल दीजिए हे वैशाख नंदना, तो व्यक्ति बड़ा सकारात्मक फील करेगा कि वैशाख नंदन बोल रहा है मुझे, यानी कुछ तो अच्छा है ही है। उसे नहीं पता वैशाख नंदन क्या है। तो वैसे ही इसमें भी एक श्वान के, कुत्ता मतलब कि श्वान के प्रकट होने का वर्णन है। बारहवें खंड में एक श्वान के प्रकट होने का वर्णन है, जहाँ पे अन्य श्वान आके उस श्वेत श्वान से, सफेद श्वान से, देखिए पतंजलि प्रो हैं और ये उपनिषद वाले अल्ट्रा प्रो मैक्स हैं, ठीक है। <laughs> मतलब ये लोग जैसे होता है ना, पतंजलि प्रो है, पतंजलि ने बता दिया है कि वो योग के विषय में बात कर रहे हैं तो चित्त है और चित्त का कुछ कुछ लेना देना ये है। उपनिषद वालों ने सीधे एक स्वान को प्रकट कर दिया। अब आगे आप सोचते रहो कि वो स्वान यमराज हैं कि धर्मराज है <laughs> कि युधिष्ठिर है, कौन है क्या है, अपना डिस्क्रिप्शन स्वयं डिसाइड कर लीजिए। कहानी सिर्फ ये कहती है कि एक स्वान प्रकट होता है जो आके एक जगह पे बैठते हैं और वहां पे अन्य आसपास के कुत्ते आते हैं, अन्य स्वान आते हैं और पूछते हैं कि मेरे लिए भोजन की व्यवस्था तुम कर दोगे क्या। लिखिए, अन्य स्वान भोजन की व्यवस्था मांगते हैं। इस पर श्वेत स्वान ने अगले दिन प्रातः आने के लिए उन्हें कहा और प्रातः आने पर प्रातः आने पर सभी स्वानों ने सभी स्वानों ने कहा, एक मंत्र पढ़ा, ओम मदाम ओम पिबाम ओम देवो वरुण प्रजापति सवितारन्मिहार हर धनपत्तेन्नमिहा। ये मंत्र पढ़ा। इसका मतलब ये है, लिखिए आप लिखिए, सभी ने हुंकार भरी, यानी सब भोगने लगे और भोगते हुए यही कहे, क्या कहे, कहा कि हम ओम को खाते हैं, हम ओम खाते हैं, ओम ही हम पीते हैं, अतः ओम देवता वरुण प्रजापति सूर्य यहाँ अन्न लेकर आए। ओम देवता वरुण प्रजापति और सूर्य यहाँ अन्न लाएं। हे अन्नों के देवता यहाँ अन्न लाइए। हे अन्नों के देवता यहाँ अन्न लाइए। बस बारहवां खंड में इतनी सी बात है। यानी अन्नों का वर्णन आता है कि आप, यानी ओम से, मतलब ये अगर इसको मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लेके जाऊंगा तो दो घंटा अगेन इस पे लेक्चर बनता है, लेकिन अगर बहुत शॉर्ट में मैं समझाऊं तो इतना समझ लीजिए कि स्वानों के माध्यम से ये बताने की कोशिश की गई है कि बेशक आपका कर्म चाहे कितना भी किसी भी प्रकार का हो, अगर आप अपने ईश्वर की आराधना पे बिल्कुल अपने साधना पे ददीप्यमान हैं, अपने साधना पे इतने ताकतवर हैं, अपने साधना पे इतनी आपकी मतलब एक होती है ना प्रविष्टि, आपको इतना भरोसा भरोसा है कि आप अपने ईश्वर से कहेंगे तो ईश्वर आपके लेके आएंगे, तो वो स्वान यानी कि जो बिल्कुल निकृष्ट श्रेणी का जानवर है उसके लिए भी ईश्वर आते हैं, उपस्थित होते हैं। और अकेले के लिए नहीं, वो चार पांच लोगों को भी अगर उसके भी कर्मों को हरण करना हो, उसके भी कर्मों के प्रति अगर आप अपनी अपनी ऊर्जा लगाना चाहें तो आप बखूबी लगा सकते हैं। अपनी ऊर्जा से दूसरे के कर्मों का निस्तारण किया जा सकता है। ये सिद्धांत ये कहता है। ये सिद्धांत ये कहता है कि अपने ईश्वर से ये बोलते हैं कि आप उनको बोलिए कि मेरे को फला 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 चीज ला के दे, भोजन ले, भोजन दे, भोजन दे। ये इस पूरे कथा का सार है। हेडिंग डाल लीजिए, तेरहवां खंड। तेरहवां खंड लिखिए। अकार, उकार और मकार का, अकार, उकार और मकार का वर्णन इस खंड में है। इसमें लोक, वायु और चंद्रमा का वर्णन आत्मा है, आता है। लोक, वायु और चंद्रमा का वर्णन आता है। आदित्य, निहव और विश्वदेव का वर्णन आता है। विश्वदेव का वर्णन आता है। जो इनके विषय में जानता है, जो इनके विषय में जानता है उसे ही उसे ही फल प्राप्त होता है, फल प्राप्त होता है। आगे लिखिए, कितना हो गया, कितने खंड हम लोग कर लिए कंप्लीट? तेरह खंड हो गया ना? हाँ, तो पहला पहला फिर समाप्त हो गया। लिखिए द्वितीय अध्याय, द्वितीय अध्याय।
देखिए, इस समस्त इस समस्त अध्याय में, इस समस्त अध्याय में साम साम, पंचतत्व, पंच पंचसाम पंचसाम का वर्णन है। पंचसाम का वर्णन है। इसके समस्त खंडों में, इसके समस्त खंडों में विभिन्न विभिन्न साम के प्रभावों का वर्णन है। विभिन्न साम के प्रभावों का वर्णन है। इसमें कुल इसमें कुल प्रमुख चौबीस खंडों का वर्णन आता है। प्रमुख चौबीस खंडों का वर्णन आता है। अब आगे लिख लीजिए, पंचसाम पंचसाम। अब इसमें क्या है ना, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें, इन सारे अध्यायों में, मतलब सारे खंडों में, द्वितीय अध्याय में चौबीस खंड हैं, तो चौबीस में जो शुरुआत का चौदह खंड है, इसमें पंचसामों का ही वर्णन है। ठीक है, अभी आप पंचसाम लिखेंगे तो समझ जाएंगे कि ये पंचसाम क्या चीज है। लिखिए, पृथ्वी is equal to हिंकार, हिंकार is equal to हिंकार, अग्नि is equal to प्रस्ताव, अग्नि is equal to प्रस्ताव, अंतरिक्ष is equal to उद्गीत, अंतरिक्ष is equal to Udgeeth, Aditya is equal to Pratihara, आदित्य इज इक्वल टू प्रतिहार और द्युलोक इज इक्वल टू निधन, द्युलोक इज इक्वल टू निधन, ठीक है। ये पंचसाम है। जैसे एक तरफ तत्व आपने देखा जिसमें आदित्य और पृथ्वी और अन्य चीजों का वर्णन है, पृथ्वी हिंकार है, अग्नि प्रस्ताव है, अंतरिक्ष उद्गीत है, ठीक है। ये लोकों का जब वर्णन होता है, लोकों में पंचसाम कौन है, तो ये लोकों का वर्णन है कि जो हमारे लोक हैं उसमें अगर आप सिर्फ ऋक की बात करते हैं, ऋक की साधना। देखिए एक बात मैं आपको समझाता हूँ, इस पूरे उपनिषद में ऋक उद्गीत का ही वर्णन ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। इसमें ये बताने की कोशिश की गई है कि आपकी साधना दो हिस्सों में बांटी जा सकती है। एक होती है ऋग्वेदीय साधना जिससे ऋग्वेद बनता है, और एक होती है सामवेदीय साधना। साम का अर्थ है स्वर, स्वर का अर्थ है प्राण, प्राण का अर्थ है जो आपने अभी पीछे लिखा था, ठीक है। तो अब साम को तो क्लियर आप समझ चुके हैं। पंच लोकों का वर्णन आता है कि इसमें आकार उकार हिंकार जो है, अब अकेला आकार जो है उसको भी अगर काट पांच हिस्सों में बांटा जाए तो ये आपके सामने पांच हिस्से मिलके आए हैं कि हिंकार क्या है इसमें, प्रस्ताव क्या है इसमें, प्रतिहार क्या है इसमें। जब आप शब्द पढ़ेंगे, व्याकरण पढ़ेंगे तो आपको ये क्लियर होगा संस्कृत के व्याकरण में। अभी आपको सिर्फ इतना समझना है बतौर योग अध्ययन के दौरान कि आपके सामने दो साधनाओं का वर्णन देखने को मिलता है, ठीक है। एक तरफ आपके सामने एक तत्वों का वर्णन है कि कौन कौन है। अब जैसे आगे आप देखेंगे तो उसमें आदित्य, अंतरिक्ष, अग्नि, पृथ्वी, ठीक है, फिर वृष्टियों की बात होती है, वायु, मेघ, है ना, चमकन मेघ, गर्जन मेघ, ये सब, इन सब का सामों का वर्णन देखने को मिलता है। और पूरे खंडों में जितने भी खंड हैं उन सारे खंडों में यही इन्हीं का वर्णन है कि जैसे पृथ्वी के पांच प्रमुख प्रकार, मेघों का पांच प्रमुख प्रकार, अग्नियों का पांच प्रमुख प्रकार, जल का पांच प्रमुख प्रकार, आकाश का पांच प्रमुख प्रकार। अब जैसे मेघ का पांच प्रकार कौन कौन सा होता है? एक वो जो ओलावृष्टि करता है, एक वो जो जल वृष्टि करता है, एक वो जो सिर्फ चमकता है, एक वो जो सिर्फ गर्जन पैदा करता है, एक वो है जो किसी काम का नहीं है, आया और चला गया। तो पांच में एक दिखे ना आपको, इन पांचों में वो लाइन जो आपने ऊपर से लिखी हुई है, ये हिंकार है, ये प्रस्ताव है, ये उद्गीत है। उद्गीत वो जो वर्षा कर रहा है। तो जो मेन कार्य करता है, आप समझिए बहुत माइन्यूट कॉन्सेप्ट है, एक बार समझ जाएंगे तो पूरा दूसरा अध्याय समाप्त हो जाएगा मिनट भर के अंदर में, नहीं तो फिर पूरा हम लोग को फिर ये ले जाएगा एक घंटा। आप समझिए, मैं फिर से बताता हूँ। हमारे पास जो तत्व हैं, पांच तत्व हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, पांच तत्वों में एक, एक तरीके से मानिए मैंने आपके सामने जल तत्व ले लिया।
अब जल का भी अलग अलग वर्णन है। एक जल जो आपके अंदर आपके शरीर को स्वच्छता प्रदान करता है, ठीक है। जो जल स्वच्छता प्रदान करता है उस जल को आप पी नहीं सकते, नहीं पी सकते ना। एक जल ऐसा है जो आपके घर को धोने के लिए काम आ सकता है, जल वही जल है। एक जल ऐसा है जो आपकी प्यास को, क्षुधा को तृप्त कर सकता है। एक वो जल है जिसके जिसके द्वारा पेड़ पौधे जीव जंतु अपने अपने क्षुधा को तृप्त करते हैं। जलों के कई प्रकार, मेघ है, मेघों का कई प्रकार, चमकन, गर्जन, बरसन, है ना, और फिर शून्यता। ऐसे ही अग्नि का भी कई प्रकार। तो इन सब में जो सबसे जरूरी वाला हिस्सा है वही उद्गीत है। समझ रहे हैं आप? जिस जल से व्यक्ति की क्षुधा तृप्त हो, जिस अग्नि से प्रकाश उत्पन्न हो, अग्नि का गुण है जलाना, ऐसा नहीं कि सिर्फ वो ज्वलन के कार्य में आए, जिस अग्नि से प्रकाश उत्पन्न हो, जिस मेघ से वर्षा आए, वो सब उद्गीत है। जो पांच पांचों तत्व हैं, उन पांचों तत्वों के मूल को अगर देखा जाए, समझ रहे हैं अमर जी, है ना? तो जो मतलब जो मूल आप समझिए कि जिसके कारण से ये ये समस्त हिसाब किताब जो भी है वो घनीभूत होता है, जिसके कारण से करता है, है ना, जो उसका मूल है, बस वही उद्गीत है, ठीक है। बाकी अब जैसे ऋतुओं में अगर पंच ऋतुओं की बात करें तो वर्षा ऋतु को उद्गीत माना है, ठीक है। वर्षा ऋतु इन सब में सबसे महत्वपूर्ण है। शरद और आ, क्या कहते हैं, ग्रीष्म और बसंत, इन सबको महत्वपूर्ण नहीं माना है, क्योंकि ये हमारे तत्वों के निर्माण में सहायक नहीं है उतनी जितनी वर्षा सहायक है। वर्षा से पृथ्वी है, पृथ्वी से फिर औषधियां हैं, औषधियां आप देखें ना, ये पूरी लाइन मैंने आपको लिखवाया हुआ है कि किससे क्या है। मेघ है तो वर्षा है, वर्षा है तो पृथ्वी है, पृथ्वी है तो औषधि है, औषधि है तो फिर जीव है, जीव है तो फिर ब्रह्म है, ब्रह्म है तो फिर उद्गीत है। तो यही लाइन आपको पूरे दूसरे दूसरे अध्याय में 24 के चौबीसों खंड में देखने को मिलेगी। पांचों प्राणों का वर्णन आता है, है ना, सारे साम का वर्णन आता है। तो इसके इतर इसमें और कुछ ऐसा नहीं है। सारे आदित्यों का वर्णन है, सारे चंद्र का वर्णन है, सारे एक दिवस के जितने भी पांचों भाग होते हैं उनका वर्णन आता है। इसके अलावा जो अक्षर ब्रह्म है उसका वर्णन आता है। अक्षर ब्रह्म में कैसे कैसे ये कार्यरत है उन सबका वर्णन आपको दूसरे पूरे मतलब खंड में 24 के 24 खंडों में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे लिखिए, तृतीय खंड या तृतीय अध्याय, तृतीय अध्याय लिखिए। इस उपनिषद के या CHANDOGYA UPANISHAD के, CHANDOGYA UPANISHAD के तृतीय अध्याय में, तृतीय अध्याय में ऋक का वर्णन है, ऋक का वर्णन है।
इसमें ऋक से ही ऋग्वेद, ऋक से ही ऋग्वेद, ऋग्वेद से यश, यश से तेज, तेज से इंद्रिय, इंद्रिय से वीर्य, वीर्य से अन्न, अन्न से रस उत्पत्ति माना जाता है, रस उत्पत्ति माना जाता है। इसके दक्षिण दिशा की किरणों से, ये जो ऋक है उसकी बात करें, इसके दक्षिण दिशा की किरणों से विभिन्न श्रुतियाँ और यजुर की उत्पत्ति, यजुर्वेद की उत्पत्ति मानी जाती है, यजुर्वेद की उत्पत्ति मानी जाती है। पश्चिम रश्मियों से, अंडरलाइन करते रहिएगा इन बातों को, पश्चिम रश्मियों से या पश्चिम की किरणों से साम की उत्पत्ति मानी जाती है, पश्चिम की उससे साम उत्पत्ति मानी जाती है। उत्तर रश्मियों से, उत्तर की रश्मियों से, उत्तर दिशा की रश्मियों से अथर्ववेद की उत्पत्ति मानी जाती है। ऊर्ध्व रश्मियों से, ऊपर की रश्मियों से, ऊर्ध्व की रश्मियों से अभितप्त ब्रह्म, अभितप्त ब्रह्म की उत्पत्ति का वर्णन है, जिससे आदित्य का मूल भाग बनता है। आदित्य यानी सूर्य का मूल भाग बनता है, सूर्य का मूल भाग बनता है, जिससे विभिन्न प्रकार के अमृत तत्वों की उत्पत्ति होती है, जिससे विभिन्न प्रकार की अमृत तत्वों की उत्पत्ति होती है। क्या हुआ निधि जी, बड़ी परेशान लग रही हैं? <laughs> ऐसा लग रहा है कि जैसे ये कौन सी दुनिया का <laughs> ज्ञान पढ़ाया जा रहा है ना। <laughs> नहीं, लेकिन ये ही मूल है। देखिए, मैं ये नहीं कहता कि ये आपके नेट के लिए ज़रूरी है कि नहीं है। मैं जब भी इसे पढ़ता हूँ या पढ़ाता हूँ तो मैं जनरली ये नहीं मानता कि इसमें से एक भी प्रश्न कभी जीवन में भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन मैं ये जरूर मानता हूं कि अगर आप योगाचार्य हैं तो आपको सारे उपनिषदों को एक एक बार देखे जाने का और आपकी कॉपियों में लिखे रहने का अधिकार तो है ही, क्योंकि अगर इसके बिना आप शून्य हैं तो फिर आपके योगाचार्य होने पे प्रश्न है। जीवन में कभी भी अगर ये ऐसा क्लिक करेगा, ये बातें क्लिक करेंगी, तो आपको नेट याद आए या ना आए, ये बातें जरूर याद आएंगी। और ये जान लीजिए कि मेरी एक अपनी खासियत है प्रिपरेशन करने की, मैं स्वयं भी जब पढ़ाई करता हूँ तो भी, कि अगर मुझे 100 मीटर की दौड़ दौड़नी है तो मैं प्रिपरेशन ही 1000 मीटर की करता हूँ, चाहे बेशक मैं अगले महीने वाली चैंपियनशिप ना खेलूं, उसके अगले साल वाली मैं पार्टिसिपेट करूंगा, लेकिन हमेशा प्रिपरेशन मैं 1000 मीटर की एबिलिटी से करता हूँ। अगर आप 1000 मीटर दौड़ेंगे ना तो 100 मीटर आपके लिए वार्म अप से भी छोटा होगा, ये जान लीजिए। तो अगर आप नेट प्रिपेयर कर रहे हैं और आप प्रोफेसर प्रिपेयर कर रहे हैं, वाइस चांसलर प्रिपेयर कर रहे हैं, तो वो तो आप सोचे भी नहीं होंगे। लेकिन अगर आपको नेट की परीक्षा देनी है, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, तो प्रिपेयर वाइस चांसलर बनने का कीजिए कि आपको वाइस चांसलर का एग्जाम देना है। और फिर देखिए, क्योंकि ये जब बातें आप किसी के सामने बोलेंगे कि आओ तुमको आज मैं बताता हूँ ये ब्रह्म उत्पत्ति के मूल मूल कारक, छांदोग्य में ये कहा, बृहदारण्यक में ये कहा, इसने ये कहा, उसने ये कहा, किसी मंच पे आप बोलिए, भाई राजीव दीक्षित जी इतने इतने प्रचलित क्यों हैं? उनके प्रचलन के पीछे सबसे बड़ा कारण उनकी वाणी है, है कि नहीं है? और आप जब तक अच्छे वक्ता नहीं बनेंगे तब तक आपके फेमस होने की संभावनाएं शून्य मानिए, क्योंकि आपको बोलना बहुत जरूरी है। जब तक आप अपने विचारों को, ओशो इतने बड़े वो कैसे बन गए फिलोसफर, है ना, वो चाहे गलत काम भी कराते थे। और ये जितने ये नकली बाबा लोग हैं लोग, ये सारे नकली बाबा बेचारे क्यों फेमस हो जाते हैं? सिर्फ बोलने का गुण इनके अंदर अच्छा है। आसाराम जैसे लोग जो है उनको आप देखिए तो वो हरि जी का प्यारा नाम हरि हरि ओम, ये भजन सुनिए आपको बड़ा अच्छा लगेगा। आसाराम के कारण नहीं अच्छा लगेगा, उनकी वाणी से निकले हुए शब्दों से आप अपने ब्रह्म से कनेक्ट करना शुरू हो जाते हैं, उस कारण अच्छा लगेगा। आपको लगेगा हाँ हाँ ये प्रभु के नाम के कारण इसको अच्छे से ले रहे हैं, इसलिए बड़े महान है। यही बात आपको समझनी होगी। कम से कम आपको अपनी मतलब अपने मूल को समझना होगा कि आखिर ये क्या इसमें कहा गया। आगे लिखिए, आगे लिखिए। उस आदित्य से समस्त प्राणों की उत्पत्ति होती है, उसी प्राणों से दिशाओं की उत्पत्ति होती है, उसी प्राणों से दिशाओं की उत्पत्ति होती है, और विभिन्न अमृत तत्वों का, विभिन्न अमृत तत्वों का निरूपण होता है, जिसमें से जिसमें से समस्त समस्त तत्व, जिसमें से समस्त तत्व और और समस्त वायु समस्त वायु, समस्त कारकों की उत्पत्ति होती है। समस्त कारक यानी जितने भी आप योग में तत्व पढ़ते हैं ना, पंच तत्व, पंच विभूतियाँ, पंच ये, पंच वो, पंचकार, पंचमकार, सकार, सब कुछ इसी से, मतलब आदित्य से, सूर्य से। सूर्य में प्राण उत्पत्ति होती है। प्राण किसके कारण से होती है? जो ऋक का ऊर्ध्व भाग है उस भाग से। ऋक के अन्य पांच भाग और भी हैं, उत्तर, पूरब, पश्चिम, दक्षिण। तो उन चारों भागों से चारों वेदों की उत्पत्ति है और मध्य भाग से सूर्य की उत्पत्ति है। सूर्य में प्राण है, प्राण से दिशाएं हैं, दिशाओं से अमृत तत्वों की उत्पत्ति है और उन्हीं अमृत तत्वों से विभिन्न प्रकार के जितने भी योग के एलिमेंट्स हैं उन सब की उत्पत्ति माना गया है। आगे लिखिए, इसी के, इसी, इसी अध्याय के द्वादश खंड में मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन योग के लिए भी, इसी द्वितीय, इसी अध्याय के द्वादश खंड में इन समस्त भूतों का जो मूल है उसे गायत्री कहा गया है। इन समस्त मूलों का जो भूत है उन्हें गायत्री कहा गया है। क्षमा कीजिएगा, हाँ, समस्त मूलों का भूत इसलिए क्योंकि देखिए मूल किसको कहा गया है, मूल का ऐसा होता है कि भूतों का मूल होता है, समस्त पंच महाभूत है उनका मूल होता है, लेकिन मूलों का भूत जो है वो क्या, यानी हर मूल जिसका भी हर चीज की जो जो मूलभूत प्रवृत्ति है, जो भी एलिमेंट्स बताए गए हैं उन सबका जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर है उन सबको क्या कहते हैं, गायत्री कहते हैं। ठीक है, आगे लिखिए, ये ये वाक, वाक गायत्री है, ये भूत गायत्री है। गायत्री चार चरणों वाली और छह प्रकार की है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइनें चल रही हैं, बहुत मूल। गायत्री चार चरणों वाली और छह प्रकार की है और सर्वाधिक महिमा योग्य है, सर्वाधिक महिमा योग्य है। इसके ऊपर सिर्फ पुरुष विराजमान है। माना गायत्री से अगर कोई सुपीरियर अधिकारी है तो पुरुष यानी वो परब्रह्म ही है। इससे ऊपर सिर्फ पुरुष है।
यह गायत्री प्राणों में है, यह गायत्री प्राणों में निवास करती है और यह प्राण हृदय में निवास करता है। अब आज से आगे से याद रखिएगा कि जितने हीरो हीरोइन लोग दिल दिखाते हैं ना, हार्ट जैसा, <laughs> इसका मतलब ये है कि ये CHANDOGYA UPANISHAD का वर्णन कर रहे हैं इनडायरेक्टली, ठीक है। <laughs> इनके पास आखिर ये कैसे पता लगा कि दिल में ही भगवान रहते हैं? ये वर्णन आता है ना कि नायक के दिल में नायिका रहती है तो नायिका से वो प्रेम करता है, इसका मतलब ये है कि नायिका को ब्रह्म स्वरूप मानना है, तभी तो वो हृदय में रहती है। ऐसा वो पैनक्रियाज में क्यों नहीं रहती है, है? या लीवर में क्यों नहीं रहती है नायिका या नायक जो भी है, वो हृदय का ही वर्ण क्यों करते हैं, है कि नहीं है? एनाटॉमिकली हृदय में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसको देख के मैं कहूँ कि हृदय सुपीरियर देन लीवर। अगर देखा जाए तो liver is most important organ again, और सबसे ज्यादा काम भी करता है जीवन में, सबसे ज्यादा बिजी भी रहता है, और सबसे जबरदस्त योग्यता भी उसी के पास है। हृदय को आधा काट दो तो वापस वो जनरेट नहीं होगा, लीवर को पूरा काट दो, सिर्फ बीस परसेंट छोड़ दो तो वापस से फिर वो नया लीवर बना देगा। इतनी एबिलिटी है इसके पास। लेकिन फिर भी नायक और नायिका के संवाद में हृदय का ही वो आता है, वर्णन आता है। सब CHANDOGYA UPANISHAD की देन है, यानी और जिस भी विश्व के जिस भी कल्चर में हृदय को मूल माना गया है, है ना, प्रेम का परिचायक या ब्रह्म का परिचायक, उन सारे कल्चर्स में CHANDOGYA UPANISHAD इन्वॉल्व है। आगे देखिए, उस हृदय के पांच देव सुषि हैं, पांच देव सुषि हैं, माने पांच हिस्से हैं उस हृदय के, पांच हिस्से हैं। प्राण, चक्षु, आदित्य, तेज और अन्नाद। अन्नाद, प्राण, चक्षु, आदित्य, तेज और अन्नाद। अब इनका डिस्क्रिप्शन मैं, मेरे पास दोनों तरीके हैं इनका डिस्क्रिप्शन कर पाने का, लेकिन अध्यापकीय शैली में मैं करता हूँ इसका डिस्क्रिप्शन, तो आपके लिए ज़्यादा आनंददायक होगा। कभी किसी लेक्चर में हम लोग मिलेंगे किसी आ, किसी मंच से, तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन दूसरे तरीके से भी करूँगा। अभी ये छात्र इस रिकॉर्डिंग को सुन के अपना नोट्स भी बनाएंगे, इस कारण से मुझे अध्यापकीय शैली का वर्णन करना पड़ेगा। जो देवासुषी मतलब जो उसके पांच हिस्से हैं, जो हृदय है उसके विषय में बताते हैं कि प्राण है, पहला हिस्सा तो प्राण है, यानी कि जो पांचों प्राण है वो आपके हृदय में निवास करता है, नंबर एक चीज। दूसरा हिस्सा है चक्षु। चक्षु का मतलब जो भी चीज दृश्यमान है और जिसके कारण से देखने के, ये आपने सुना होगा ना नायिका ने कि प्रथम बार देखा हमें, हमने उन्हें तो हमें आनंद की बड़ी अनुभूति हुई और हमें उनसे प्रेम हो गया, वो चक्षु है ना। ये ब्रह्म के विषय की बात हो रही है कि जब ब्रह्म को देखते हैं तो सामान्यतः ब्रह्म के प्रति जो प्रेम जागरण हो रहा है वो इन चक्षुओं का कारण। फिर बात आती है आदित्य। आदित्य का मतलब होता है जो आवरा है, जो उनका सूर्य है है ना, जिसका भी है, जिसके अपने ब्रह्म के विषय में अगर आप जाते हैं तो उस उस ब्रह्म का वर्णन करते हुए कि उनका जो आवरा है जिसके कारण से एक दूसरे के प्रति जो प्रेम भाव जागृत होता है उस ब्रह्म के प्रति, वो आदित्य है। ठीक है, वही तेज है। तेज का मतलब होता है उसका समस्त गुण, जिन गुणों के कारण से व्यक्ति एक दूसरे को बड़ा पसंद करता है या घृणा करता है। ठीक है, गुण और अवगुणों के कारण से, तो वो तेज हो गया। और उसके बाद अन्नाद का मतलब होता है शारीरिक योग्यताएं। अन्नाद का मतलब जो अन्न, अन्न इत्यादि है वो अन्नाद है कहा गया है। अन्न इत्यादि जो आपके शरीर में अन्न के कारण से जो उत्पत्ति हुई है, अन्न माने जो भी आपने अपने अंदर ऊर्जा बसा रखी है, उस ऊर्जा का वर्णन है। इन्हीं ऊर्जा से हृदय का पूरा मूल बनता है। आगे लिखिए, इसमें पंच छिद्रों का भी वर्णन है। पंच छिद्रों का भी वर्णन है। अब यही प्रेम जो है वो बाद में घृणा का कारण कैसे बन जाता है, बाद में वो एक दूसरे के अमेरिका और नॉर्थ कोरिया कैसे बन जाते हैं। पहले तो प्रेम प्रेम से एक दूसरे को एक साथ ही रहते हैं ना, बाद में डाइवोर्स होना लगता है कि नहीं शादी वादी के बाद से। पहले प्रेम विवाह होता है, फिर छह महीने बाद डाइवोर्स रहता है। तो वो क्यों होता है, वही पंच छिद्रों का वर्णन आता है। देखिए, पहला छिद्र है व्यान, व्यान। दूसरा है स्रोत, तीसरा है चंद्रमा, चौथा है श्री एवं यश, चौथा है श्री एवं पांचवा है यश। ठीक है, आगे लिखिए, ऐसे ही द्वितीय छिद्र, द्वितीय छिद्र जो अपान है, द्वितीय छिद्र जो अपान है, जिसमें वाक, अग्नि, ब्रह्म तेज और अन्नाद है, ब्रह्म तेज और अन्नाद। अब इन सबका भी डिस्क्रिप्शन बताता हूं आपको थोड़ी देर में। अन्नाद है। उत्तरी छिद्र है, उसमें मन, ब्रेकअप होने के सारे कारण लिखवा रहा हूं मैं अकॉर्डिंग टू CHANDOGYA UPANISHAD. <laughs> ठीक है, बाकी आप अपने हिसाब से इसको समझ लीजिएगा। मतलब क्यों किसी को आनंद नहीं आता है, वही कारण बताया गया है कि ऐसा होता है कि ईश्वर से, मतलब ब्रह्म से आपकी, आपका अनुराग भाव क्यों टूट जाता है, उसके विषय में बताते हैं कि भाई पांच छिद्र हैं, उन पांचों छिद्रों में एक एक छिद्र जो है वो पांच पांच गुणों को लिए हुए है, यानी कुल पच्चीस कारण है किसी से टूट जाने के। ठीक है, उन पच्चीस कारणों को आप मार्कआउट करते रहिए। आगे लिखिए, जो उत्तरी छिद्र है वो समान है, समान में इसमें समान इक्वल टू मन, मेघ, कीर्ति और व्युष्टि। कीर्ति और व्युष्टि। आप सोचेंगे आपकी कीर्ति कैसे कारण बनती है। आप अपने कभी आ, मतलब जो महिलाएं हैं अपने पति से दस कदम आगे निकले देखिएगा तो पति खुश तो होगा, लेकिन एक समय के बाद से उसको लगेगा कि अरे नहीं नहीं <laughs> ये ठीक नहीं हो रहा है, है ना। तो कष्ट का कारण कहीं ना कहीं वो देखने को मिल जाएगा। आगे आगे लिखिए, जो ऊर्ध्व छिद्र है वो उदान है, वो वायु है, आकाश है, ओज है और मह है। वायु है, आकाश है, ओज है और मह है। हृदय के हृदय के इन गुणों को जो जानता है और जो नहीं जानता है, वह उद्गीत उपासना करे, वह उद्गीत उपासना करे और ब्रह्म को प्राप्त करे, और ब्रह्म को प्राप्त करे, ब्रह्म को प्राप्त करे। आगे लिखिए, हृदय कमल के भीतर, हृदय कमल के भीतर पंच महाभूतों के स्वरूप में ब्रह्म का निवास है। उन पंच महाभूतों में समस्त विश्व स्थित है, समस्त विश्व स्थित है, जिसकी पांचों दिशाएं, वन बाय वन पहले नाम लिख लीजिए, one two three four five. Juhu is equal to east, पूर्व दिशा को जुहू, दक्षिण को सहमाना, पश्चिम को रागी, जुहू, सहमाना, रागी, उत्तर को सुहभूता और ऊपर वाली को वत्स नाम से जाना जाता है। इन सभी दिशाओं में उस ब्रह्म की उपस्थिति है, उस ब्रह्म की उपस्थिति है। आगे लिखिए, ऐसे ब्रह्म, ऐसे ब्रह्म रुद्र रूपी प्राण है, रुद्र रूपी प्राण है जो सर्वत्र उपस्थित है। इन्हें प्राप्त करने का उपाय, इन्हें प्राप्त करने का उपाय ताप, दान, ताप, दान, आर्जव, अहिंसा और सत्यवचन है।
और सत्य वचन है। अंगीरस ऋषि ने, आगे लाइन लिखे, अंगीरस ऋषि ने कृष्ण को भी, कृष्ण को भी यही दर्शन सुनाया था, यही दर्शन सुनाया था। मन ही ब्रह्म है, आकाश ही ब्रह्म है, ब्रह्म के चार पैर हैं, ब्रह्म के चार पैर हैं, वाक, प्राण, चक्षु और श्रोत। ब्रह्म के चार पैर हैं, वाक, प्राण, चक्षु और स्रोत। ये चारों ही आध्यात्म है, यही चारों आध्यात्म है और इनसे ही उन्हें प्राप्त किया जा सकता है, इनसे ही उन्हें प्राप्त, उन्हें यानी ब्रह्म को प्राप्त किया जा सकता है। इसी के साथ तीसरा अध्याय समाप्त होता है। आगे कल हम लोग चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां अध्याय कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। अब हमारे सामने बहुत मतलब तकरीबन 200 पन्ने हम लोगों ने ख़त्म कर लिए हैं। 400 पन्ने के आसपास का एक कुल उपनिषद है, जिसमें से 200 पन्नों का मूल हम लोगों ने समाप्त कर लिया, जो कि सबसे बड़े बड़े पार्ट थे, एक, दो और तीन, ठीक है। इनमें इक्कीस, चौबीस और अठारह ऐसे करके भाग था। चौथे वाले से सोलह, सत्रह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, पंद्रह ऐसे करके चलेगा। एक और आएगा आपका पांचवा, छठवां अध्याय, उसमें भी चौबीस के आसपास के है, चौबीस के आसपास अध्याय मिलेगा, लेकिन बहुत छोटा छोटा है, आगे बहुत डीप नहीं है। कुल आठ अध्याय हैं, तो हम लोगों ने लगभग लगभग तीन कंप्लीट कर लिया, तीन चार कंप्लीट कर लिया, आगे चार और एक दिन का और लेक्चर बचेगा, ठीक है। तो हम लोग CHANDOGYA UPANISHAD को, जो कि सबसे बड़ा उपनिषद माना जाता है और किसी भी लेक्चर सीरीज में यूट्यूब पे लेक्चर ही अवेलेबल नहीं है इसके विषय में, छांदोग्य का पूरा वर्णन कर पाना बड़ा मुश्किल है, बड़ा कठिन कार्य भी है, क्योंकि इसमें डिस्क्रिप्शन बड़ा अलग अलग तरीके से है। लेकिन अगर आप डीप तरीके से पढ़ेंगे तो छांदोग्य बहुत क्लियर बातें करता है। बाकी उपनिषद बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर बात नहीं करता है। वो ये नहीं बताएंगे कि ब्रह्म क्या है, कैसे है, कब है, क्यों है, कहाँ है, कैसे जानोगे, कहाँ स्थापित करोगे, कैसे पूजा करोगे, कुछ नहीं। लेकिन ये उपनिषद बिल्कुल क्लियर क्लियर बताता है कि आपको कैसे ईश्वर को प्राप्त करना है और कैसे उनके मार्गों का अनुसरण करना है। धीरे धीरे चलते हुए इस मार्ग से व्यक्ति फिर मोक्षदायिनी मार्ग को प्राप्त कर लेता है और हम लोग नेट के मार्ग को प्राप्त कर लेंगे, ठीक है।
मिलते हैं कल वापस, हमारी कल परिचर्चा CHANDOGYA UPANISHAD पे जारी रहेगी। आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं। कल CHANDOGYA UPANISHAD को समाप्त करना ही होगा, क्योंकि नहीं तो हम लोग पिछड़ जाएंगे अपने टैक्टिकल टाइम के अनुसार। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत आभार। थोड़ी ऊर्जा बना के रखिए, बिल्कुल। अभी क्या है, बोरिंग है, ठीक है, <laughs> मैं जान रहा हूँ बोरिंग है, लेकिन दो तीन दिन के अंदर एनाटॉमी शुरू होगी और वो आपको एक्स्ट्रा एनर्जेटिक मतलब लगेगी। ठीक है, एनाटॉमी मेरा मतलब बहुत पकड़ा हुआ विषय है, तो आपको और आनंद आएगा, क्योंकि उस विषय में मैं आपको कई कई नई नई चीजें दिखाते रहूंगा। ठीक है, तो एनाटॉमी के लिए बस इंतजार कीजिए, दो चार दस दिनों के अंदर जैसे ही एनाटॉमी शुरू होगी तुरंत सब आपका आनंद वापस आ जाएगा। अभी संस्कृत को जैसे तैसे याद कर लीजिए आप। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।